मैं हूं Shobha Nandan. सभी व्यूअर्स और सब्सक्राइबर को मेरी नमस्ते। और आज की हमारी recipe है mooli ki bhuji. mooli ki bhuji बनाने के लिए डेढ़ किलो मूली का यूज़ किया है। मूली को चाकू से काट कर पत्तों से अलग कर लेंगे। recipe को मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से बताया है, जिसमें मैंने ज़्यादा मिर्च मसालों का यूज़ नहीं किया है। मूली को पत्तों से अलग करने के बाद पत्तों को चेक कर लेंगे। अगर कोई कटा हुआ या पीला पत्ता है तो उस पत्ते को निकाल देंगे। फ़िलहाल मूली एकदम फ्रेश है। कटा हुआ पत्ता मुझे नज़र नहीं आ रहा है, पीला पत्ता है उसे निकाल देंगे। मूली के सारे पत्तों को चेक करने के बाद पत्तों की कटिंग कर लेंगे। मूली के पत्तों की कटिंग करने के लिए चॉपिंग बोर्ड के ऊपर पत्तों को रखने के बाद चाकू से पहले वेस्ट पार्ट हटा देंगे। उसके बाद बाकी के पत्तों की बारीक बारीक कटिंग कर लेंगे। बाकी बचे हुए मूली के पत्तों की भी कटिंग कर लेंगे। कटिंग करने के लिए आप चाकू या इस तरीके से पत्तेदार सब्जी को काटने के लिए दरात आता है उससे कटिंग कर सकते हैं। मूली के पत्तों की कटिंग करने के लिए चाकू या दरात, जिसमें भी आप कंफर्टेबल फील करें उसका यूज़ करें। मूली की कटिंग करने के लिए मूली का छिलका हटाकर मूली में दो कट लगाकर बारीक बारीक पीसेस में कट कर लेंगे। मूली की कटिंग करते समय इस बात का ध्यान रखें, पत्तों की कटिंग अगर आपने मोटी मोटी की है तो मूली के पीसेस को भी मोटा मोटा कट करें। अगर आपने पत्तों को बारीक कट किया है तो मूली के पीस को भी बारीक कट करें। ऐसा इसलिए करना है क्योंकि इससे मूली के पत्ते और मूली एक समान उबल जाएगी। मूली की कटिंग करने के बाद मूली को दो तीन बार साफ पानी से वॉश करने के बाद उबलने के लिए प्रेशर कुकर में डाल देंगे। मूली और मूली के पत्तों को मैंने अलग अलग करके वॉश किया है। आप चाहे तो एक साथ वॉश कर सकते हैं, लेकिन मुझे अलग अलग वॉश करना पसंद है क्योंकि मूली के पत्तों में बहुत सारी मिट्टी होती है, इसलिए मैं अलग अलग करके ही वॉश करती हूँ। पत्तों को तीन चार बार साफ पानी से ज़रूर वॉश करें, जिससे कि पत्तों की सारी मिट्टी निकल जाए। अगर पत्तों में मिट्टी रह गई तो भुर्जी खाने में अच्छी नहीं लगेगी। कुकर मूली और पत्तों से ऊपर तक भर गया है, इसमें बाकी पत्ते डालने की जगह नहीं बची है, इसलिए थोड़ी देर के लिए हम इसको गैस पे रख देंगे, जिससे कि पत्ते थोड़ा सा बुझ जाए और कुकर में जगह बन जाए। मूली को जल्दी पकाने के लिए एक चम्मच नमक भी डाल देंगे, एक कप पानी डाल देंगे। पानी ज़्यादा ना डालें क्योंकि पत्ते वाली सब्जियों में पानी अपने आप निकल जाता है, ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं रहती है। ज़्यादा पानी का यूज़ करने से सीटी लगाते वक्त पानी सीटी से बाहर निकलने लगता है, इसलिए कम पानी का ही यूज़ करना है। कुकर के अंदर डाले हुए पानी में उबाल आने के बाद पत्ते नीचे बैठ गए हैं, कुकर में जगह बन चुकी है। बाकी बचे पत्ते को भी कुकर के अंदर डालकर ढक्कन लगाकर सीटी लगा लेंगे। कुकर का ढक्कन लगाने से पहले चम्मच से पत्तों को नीचे की तरफ दबा देंगे, जिससे कि कुकर का ढक्कन लगाने में कोई दिक्कत ना आए। डेढ़ किलो मूली को उबालने के लिए मैंने पाँच लीटर प्रेशर कुकर का यूज़ किया है। पाँच लीटर प्रेशर कुकर मूली और पत्तों से ऊपर तक भर गया है।
प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाकर कम से कम चार पाँच सीटी आने के बाद गैस की फ्लेम को बंद कर दें। कुकर के प्रेशर को अपना आप ठंडा होने दें। उसके बाद मूली को चेक कर लें। मूली अगर पक चुकी है तो उसे स्ट्रेनर में डालकर उसका एक्स्ट्रा पानी निकाल दें। अगर कच्ची है तो दोबारा से सीटी लगा लें। मूली और पत्ते को चेक करने के लिए थोड़े पत्ते उंगली और अंगूठे से दबा के देखेंगे। अगर ये आसानी से दब रहे हैं इसका मतलब ये अच्छी तरीके से पक चुके हैं। सेम तरीके से मूली को भी चेक कर लेंगे। मूली को भी अंगूठे और उंगली से दबा कर देखेंगे। मूली अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो चुकी है, आसानी से दब रही है। मूली में अब और सीटी लगाने की ज़रूरत नहीं है। मूली के अंदर केवल हमने एक कप पानी डाला था, इतना पानी मूली के अंदर निकल चुका है। एक्स्ट्रा पानी को निकालने के लिए मूली को स्ट्रेनर में निकाल कर थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। मूली का सारा एक्स्ट्रा पानी निकल चुका है। स्ट्रेनर से निकालकर मूली को ठंडा करने के लिए परात में फैला देंगे, जिससे कि मूली जल्दी से ठंडी हो जाए। मूली के अच्छी तरीके से ठंडा हो जाने के बाद हथेलियों के बीच मूली को दबाकर मूली का सारा पानी निकाल देंगे। इसके अंदर हमें बिल्कुल भी पानी नहीं छोड़ना है। अगर मूली के अंदर पानी रह गया तो भुजी खाने में अच्छी नहीं लगेगी। इसलिए आप कोशिश करें कि मूली का सारा पानी निचोड़ कर निकाल दें। अगर आप पे नहीं हो पा रहा है तो घर पे किसी जेंट्स की हेल्प भी आप ले सकते हैं। मूली की भुजी बनाने में समय और मेहनत तो लगती है, लेकिन मूली की भुजी बन जाने के बाद इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। मूली के पत्तों से सारा पानी निकल जाने के बाद बाउल में रखकर बाकी बचे हुए पत्तों का भी पानी निकालकर बाउल के अंदर रख लिया है। भुजी को छौंकने के लिए तीन मीडियम साइज़ की प्याज, दस बारह हरी मिर्च, हरी मिर्च आप अपने टेस्ट के अनुसार रखें, एक इंच टुकड़ा अदरक का, दस बारह लहसुन की कलियाँ। आप चाहे तो सभी ingredients को एक साथ चॉप कर सकते हैं या फिर प्याज को चॉप करके बाकी ingredients को आप मिक्सी के जार में डालकर पीस सकते हैं। प्याज को मैंने चॉप कर लिया है, बाकी के ingredients को मैंने मिक्सी के जार में एक चम्मच पानी डालकर पीस लिया है। कढ़ाई में दो बड़े चम्मच सरसों का तेल डालकर तेल से धुआं निकलने तक गर्म कर लेंगे। तेल से जब धुआं निकलने लगे गैस की फ्लेम को थोड़ी देर के लिए बंद कर देंगे, जिससे कि तेल का टेम्परेचर थोड़ा कम हो जाए। ऐसा करने से तेल के अंदर प्याज डालने से तेल की छींटें कढ़ाई से बाहर नहीं निकलती है। तेल पहले से थोड़ा ठंडा हो चुका है। तेल के अंदर प्याज डालकर प्याज का कलर लाइट गोल्डन ब्राउन आने तक भून लेंगे। दो पिंच हींग भी प्याज के साथ डालकर भून लेंगे। हींग डालना ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो हींग का यूज़ ना करें। प्याज का कलर लाइट गोल्डन ब्राउन आ जाने के बाद पीस कर रखी हुई हरी मिर्च, लहसुन और अदरक के पेस्ट को कढ़ाई में डालकर पेस्ट से तेल अलग हो जाने तक भून लेंगे। भुजी को बनाने के लिए हल्दी, धनिया पाउडर या गरम मसाले का यूज़ नहीं किया है। बेसिक मसालों के साथ ही भुजी को बनाकर तैयार किया है। आधा चम्मच नमक डाल देंगे। सेंधा नमक का यूज़ करने के कारण नमक की मात्रा मैंने ज़्यादा डाली है। नॉर्मल नमक के मुकाबले सेंधा नमक ज़्यादा डलता है। नमक आप आपको अपने टेस्ट के अनुसार रखना है। मूली को उबालते समय भी नमक का यूज़ हमने किया था, इसलिए नमक का यूज़ आपको ध्यान से करना है।
कढ़ाई में सभी मसाले अच्छी तरीके से भुन चुके हैं। मसालों से तेल अलग नज़र आने लगा है। मसाले के अंदर अब हम मूली और मूली के पत्तों को डालकर मिक्स कर लेंगे। मसाले और मूली को मिक्स करते समय गैस की फ्लेम को लो पे रखेंगे। सभी Ingredients अच्छी तरीके से मिक्स हो चुके हैं। भुर्जी के अंदर मसालों का टेस्ट आ चुका है। यहाँ पर आप एक बार नमक ज़रूर चेक करें। नमक अगर आपको कम लगता है तो टेस्ट के अनुसार नमक डालकर थोड़ी देर के लिए भुर्जी को और पका लीजिए। नमक अगर भुर्जी में सही है तो भुर्जी सर्व करने के लिए तैयार है। भुर्जी को सर्व करने के लिए बाउल के अंदर निकाल लेंगे। गरम गरम भुर्जी को रोटी के साथ सर्व करेंगे। recipe पसंद आने पर recipe को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ फ्रेंड और फैमिली मेम्बर के साथ शेयर कीजिए। recipe से रिलेटेड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट ज़रूर करें।